जय हिंद बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है difference between returns to factor and returns to scale. तो आज हम ये वाला टॉपिक पढ़ने वाले हैं, साधन के प्रतिफल और पैमाने के प्रतिफल में क्या अंतर है। चलिए शुरू करते हैं। साधन के प्रतिफल पैमाने के प्रतिफल में अंतर, ये हमारा प्लस टू Micro का छठे चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, बारहवां, और ये हमारा टोटल वीडियो फोर्टी थर्ड। जब हम ये डिफरेंस की बात करते हैं, कभी भी दो डिफरेंस हमने लिखना होता है तो पैराग्राफ टाइप लिखने की अपेक्षा उसको कॉलम में इस तरह से लिखना अधिक प्रभावशाली रहता है। तो उसको ऐसे लिखे तो वो पूरे मिलते हैं, अन्यथा वो कम प्रभावशाली रहता है अगर उसको पैराग्राफ टाइप में। तो जैसे ही इन दोनों का अंतर है Returns to Factor और Returns to scale, तो इसको हमने इस तरह से लिखा है कि इसका अंतर का आधार base of difference returns to factor और एक में Returns to scale. सबसे पहले हम पहला अंतर लेते हैं, मीनिंग, अर्थ या परिभाषा इसकी समझ लेते हैं। दोनों में ये हम मैक्सिमम हर इसमें यही लागू होता है कि हम पहले परिभाषा समझ लेते हैं। As we increase the quantity of one variable factor keeping other factors constant, the <clears throat> total production in initially increases by increasing rate, then increase by decreasing rate and in in the end और फाइनली एट अ नेगेटिव rate. अर्थात इसकी परिभाषा क्या है, साधनों के अनुपात में परिवर्तन होने के कारण उत्पादन की मात्रा में विभिन्न दरों में परिवर्तन होगा तो इसे साधन के प्रतिफल कहते हैं। ये हमारी इसकी परिभाषा हम लिख देंगे। दूसरे में लिखते हैं Returns to scale की परिभाषा क्या है। The term returns to scale refers to the change in output as all factors change by the same proportionate. अर्थात जब सभी साधन एक ही अनुपात में, में वृद्धि की जाए तो प्रतिफल में जो परिवर्तन होगा उसे उत्पादन के पैमाने के प्रतिफल हम कहते हैं। तो पहले में हमने सिर्फ अर्थ या परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद अंतर का आधार दूसरा क्या जाता है, टाइप ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन फलन का के प्रकार क्या है। तो इसमें Returns to Factor की क्या काइंड होता है, वेरिएबल फैक्टर रेशो होती है। इसमें साधनों का अनुपात जो है परिवर्तनशील होता है और Returns to scale में फिक्स फैक्टर रेशो होती है, स्थिर साधन अनुपात होता है। तो दूसरा अंतर हो गया। तीसरा क्या है सर, नंबर ऑफ वेरिएबल फैक्टर्स, परिवर्तनशील साधनों की संख्या क्या है। Returns to Factors में एक वेरिएबल फैक्टर होता है, अन्य फिक्स फैक्टर, सारे बाकी परिवर्तन बंधे साधन होते हैं, अर्थात एक परिवर्तनशील साधन, अन्य साधन जो है वो स्थिर साधन रहते हैं। और Returns to scale में ऑल वेरिएबल फैक्टर, सारे परिवर्तनशील साधन, सभी साधन जो है परिवर्तनशील होते हैं, कोई बंधा साधन नहीं होता है। चौथा आ जाता है इसमें फैक्टर रेशो, साधन अनुपात।
तो इसमें क्या है, वेरिएबल फैक्टर रेशियो होती है और इसमें अर्थात परिवर्तनशील साधन अनुपात है। ये जो हमारा क्वेश्चन है, यदि ये दो नंबर का है तो इन पहला, दूसरा और चौथा जो है कॉमन में से एक हम स्किप कर सकते हैं, अन्यथा ये तीन अंक के लिए पर्याप्त है। और हमारा जो Returns to scale है इसमें फिक्स फैक्टर रेशियो होती है, स्थिर साधन अनुपात, तो दूसरा और तीसरा ये एक साथ कॉमन हो तो इसमें से एक हम स्किप कर सकते हैं। पांचवा हमारा लास्ट आ जाता है इसमें अंतर टाइम पीरियड का, समय अवधि का, अर्थात Returns to Factor जो है वो अप्लाई कब होता है, शॉर्ट पीरियड में, अल्पकाल में ये लागू होता है। अल्पकालीन धारणा है थोड़े समय के लिए, अर्थात एक दिन से लेकर आप डेढ़ दो वर्ष तक मान सकते हैं। जबकि Returns to scale जो है ये अप्लाई कब होता है, लॉन्ग पीरियड, लॉन्ग रन में, दीर्घकालीन धारणा है ये, ये लंबा समय है, आप डेढ़ दो वर्ष से लेकर पंद्रह बीस तीस साल तक उसको मान के चल सकते हैं। तो ये था दोनों के बीच में अंतर, Returns to Factor and Returns to scale का। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वन्देमातरम।